Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. आज मैं आपके सामने एक बड़ा इंपॉर्टेंट लेक्चर लेके आया हूं, that is जनवरी से लेके दिसंबर तक ट्वेंटी ट्वेंटी टू में जो भी ISRO या स्पेस से रिलेटेड इंफॉर्मेशन रही है वो मैं एक सिंगल लेक्चर में कवर कर दूंगा। तो इस लेक्चर को एंड तक देखिएगा, आपका सारा साइंस का पार्ट मेनली जो है याद रखिए वो कवर्ड हो जाएगा और टेक्नोलॉजी में आपको मार्क्स को करना आसान हो जाएगा। तो देखते हैं ऐसे कौन सी चीज़ें थी जो ISRO स्पेस से रिलेटेड इस साल ट्वेंटी ट्वेंटी टू में इंपॉर्टेंट रही। तो let's start. सबसे पहले अगर मैंने ISRO का नाम लिया है आपके सामने तो यार फुल फॉर्म तो पता होना चाहिए, that is Indian Space Research Organisation, ये इसका फुल फॉर्म है, ठीक है। दूसरी बात, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, that is at Bengaluru, और ये फॉर्म हुआ था नाइनटीन सिक्सटी नाइन में, और इसके जो प्रेजेंट चेयरमैन है वो नाम आपको याद रखना, that is S Somnath. तो सबसे पहले ISRO का बेसिक आपको ये चीज याद रखनी है, ठीक है। अब जो स्पेस मिशंस थे, जो भी news पे रहे इस, इस ट्वेंटी ट्वेंटी टू में, उसको गो थ्रू करते हैं। सबसे पहले जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज news में रही, that is India का पहला first privately developed rocket, okay, और जिसका नाम क्या था, मतलब प्राइवेटली बिल्ड डेवलप्ड रॉकेट है, उसका नाम आपको याद रखना है, that is Vikram S rocket, ठीक है। तो ये आपको नाम याद रखना है। अब इसको डेवलप किसने किया, तो एक बड़ी इंपॉर्टेंट स्टार्टअप है जो कि हैदराबाद बेस्ड स्टार्टअप है, उसका हेडक्वार्टर हैदराबाद में, इसका नाम है स्काई रूट एरोस्पेस। इसने डेवलप किया है इस इंडिया के पहले प्राइवेटली डेवलप्ड रॉकेट को, जिसका नाम क्या रखा है, vikram s रॉकेट, ठीक है। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने भी इसके बारे में बात की, इसलिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसको launch किया ISRO ने, डेवलप किसने किया वो मैंने बता दिया। launch किया ISRO ने Satish Dhawan Space Centre, that is at Andhra Pradesh sriharikota से, रिमेंबर, ठीक है। और इसका मिशन का नाम क्या रखा गया, vikram s रॉकेट जो उन्होंने डेवलप किया उसका नाम था, मिशन का नाम था प्रारंभ। तो ये चीज याद रखनी है, प्रारंभ आपको याद रखना है, vikram s रॉकेट याद रखना है, और किसने डेवलप किया वो याद रखना है। तो बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है ये, ठीक है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट चीज के बारे में, that is Artemis one mission. सीधा पूछा गया आर्टेमिस आर्टेमिस वन मिशन जो है वो किससे रिलेटेड है, तो याद रखिएगा मून ऑर्बिटिंग मिशन है। पहली बात कौन सा मिशन है, मून ऑर्बिटिंग मिशन है। दूसरा पूछेंगे मिशन ISRO का है, तो गलत स्टेटमेंट है, क्योंकि ये मिशन किसका है, ये नासा का मिशन है जो कि एक यूएस स्पेस एजेंसी है, ठीक है। आगे मूव करते हैं थर्ड, देखिए यही जो इंपॉर्टेंट एग्जाम पर्सपेक्टिव से सिर्फ उसमें ध्यान देना है आपको। थर्ड आता है, this is very very important, that is देख रहे हैं आप दा विंसी, याद रखिए स्पेलिंग है D A V I N C I plus and Veritas, याद रखिएगा V E R I T S, ये दोनों मिशन जो है ये किसके मिशन है, सीधा क्वेश्चन आएगा। तो आंसर है ये वीनस प्लैनेट के लिए मिशन है, ठीक है। कब launch होंगे वो भी मैं आपको बताता हूं। पहले दा विंसी प्लस जो है याद रखिए ये किसके लिए मिशन है, ये कंपोजिशन अंडरस्टैंड करेगा वीनस का, और इसको launch करने की डेट जो है वो ट्वेंटी ट्वेंटी नाइन में है, ओके। सेकेंड जो है that is Veritas, ठीक है, ये किसका मिशन है, try to understand how it develop differently from earth. So Venus का याद रखिएगा, how to try to understand कि अर्थ से कैसे डिफरेंटली डेवलप है, ये उसका मिशन है। और इसको launch कब करने वाले हैं हम ट्वेंटी थर्टी वन में, तो ये आपको याद रखना। देखिए यहाँ पर लिखा भी हुआ है, और किसका मिशन है यहाँ पर सामने आपको दिख रहा है, that is NASA का। तो इंडिया ISRO का मिशन नहीं है, नासा का मिशन है, ये आपको याद रखना है। ये क्वेश्चन एग्जाम में जरूर आ सकता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, वर्ल्ड का पहला पैरा एस्ट्रोनॉट कौन बना है? पैरा एस्ट्रोनॉट, याद रखिए, पैरा एस्ट्रोनॉट मतलब डिसेबल्ड एस्ट्रोनॉट, ठीक है। तो याद रखिएगा इसको यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने launch किया, मतलब बताया है कौन है, और वो बताया है उन्होंने ब्रिटिश का पैरालंपिक स्प्रिंटर है जिसका नाम क्या है, जॉन मैकफॉल, याद रखिएगा। तो इसको वर्ल्ड का पहला पैरा एस्ट्रोनॉट बोला जा रहा है, ठीक है, क्योंकि ये पैरा एस्ट्रोनॉट मतलब डिसेबल्ड एस्ट्रोनॉट होगा, ठीक है। तो उसको किसने अनाउंस कर दिया है? यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने। तो ये क्वेश्चन भी आपके स्टैटिक एग्जाम में आ सकता है। अब एग्जाम की बात कर रहे हैं तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये हिंदू का आर्टिकल है, सीधे मैंने हिंदू का आर्टिकल उठा लिया है। लिखा हुआ था कि after eight years of hard work Indian Mangalyaan, पता होगा आपको, मार्स ऑर्बिटर मिशन, मॉम जिसको हम कह रहे थे, रन्स आउट ऑफ फ्यूल। तो अब देखिए इतने अपना काम कर दिया, आठ साल से फ्यूल जो था इसमें अब वो खत्म हो गया है, रिमेंबर। और आपको मंगलयान मिशन के बारे में बताऊं, फिफ्थ नवंबर दो हज़ार तेरह में मिशन launch किया गया था ISRO ने, और इसको launch करते ही हम पहली कंट्री बन गए थे जिन्होंने मार्स पर फर्स्ट अटेम्प्ट में ही हम पहुंच गए थे यहाँ पर, ठीक है। ऐसा नहीं सिर्फ हम ही पहुंचे हैं, बट फर्स्ट अटेम्प्ट में पहुंचने वाली फर्स्ट कंट्री हम ही बने हैं, मतलब पहली बार अटेम्प्ट किया और सीधे पहुंच गए मार्स में। तो M O M that is Mars orbiter mission, आपको याद रखना मंगलयान, अब इसका फ्यूल अब हो चुका है खत्म, ठीक है, आठ साल हो चुके हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, ये भी बड़ा news में, ये स्टैटिक एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि कौन सा पहला एक्टर बना है जो अपनी फिल्म स्पेस में शूट करने वाला है, ठीक है। तो ये भी करंट अफेयर्स में क्वेश्चन हो सकता है, याद रखिएगा। तो आंसर है टॉम क्रूज। और कहां पे शूट करने वाले हैं? ये शूट करने वाले इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में। जिसको इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के बारे में नहीं बताया, मैं बता दूं, ये स्पेस स्टेशन नाइनटीन नाइंटी एट में बनाया गया था और फाइव स्पेस एजेंसीज ने मिलकर इसको इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को बनाया हुआ है। वो फाइव एजेंसीज है, एक है नासा यू एस ए की, एक है जाक्सा that is Japan की, एक है रॉस्कोमोस रशिया की, एक है कासा that is Canada की, और एक है यूरोपियन स्पेस एजेंसी। तो इन पांचों ने मिलकर, पांच स्पेस एजेंसीज ने मिलकर इसको बनाया। यहीं पर टॉम क्रूज अपनी शूटिंग करने वाले हैं, तो पहले एक्टर बन गए, तो ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, मेरे Handwritten Notes आ चुके हैं, उसके बारे में डिस्क्रिप्शन में उसके सैंपल दिए हुए हैं। जैसे मैं आपको पॉलिटी का सैंपल दिखा रहा हूं, देख सकते हैं बिल्कुल ग्राफिकल नोट्स है, आपके एग्जाम के लिए बहुत हेल्पफुल होंगे। और आपको अगर सैंपल देख रहे हैं अदर सब्जेक्ट्स के भी, तो एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर हमारे Handwritten Notes के सैंपल जरूर देखिए। आप कोरियर कर सकते हो, कोरियर करवा सकते हैं, आपके घर तक पहुंच जाएगा। उसके लिए कॉन्टैक्ट नंबर भी मेंशन है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पर आते हैं। This is very important mission, क्या नाम है? वन वेब इंडिया वन, याद है one web India one mission. इसका दूसरा नाम भी है L V M three M two mission, ठीक है। अब कंफ्यूज हो रहे होंगे what is this L V M three, तो एल वी एम थ्री का फुल फॉर्म है launch व्हीकल मार्क थ्री, याद रखिएगा, ठीक है। और ये वन वेब क्या है? ये एक ब्रिटिश कंपनी का स्टार्टअप है, ठीक है, वन वेब, ठीक है। अब मैं आपको समझाता हूं है क्या। देखिए एक्चुअली इस मिशन के थ्रू हम छत्तीस सैटेलाइट, कितने सैटेलाइट? छत्तीस सैटेलाइट, एक ब्रिटिश स्टार्टअप है, इसका नाम है वन वेब, उसके छत्तीस सैटेलाइट को हम स्पेस में पहुंचा रहे हैं, ठीक है। और ये ए, कौन सा रॉकेट यूज कर रहे हैं इसमें हम, that is launch vehicle mark three, इसलिए इसका नाम है एल वी एम थ्री, ठीक है, याद रखिएगा ये rocket launch करें। और कहाँ से? Of course Satish Dhawan space centre sriharikota से ही हम इसको launch कर रहे हैं, ठीक है। अब इसको डेवलप किसने किया, this is very important, ठीक है, मतलब फाइनेंस किसने किया वो बड़ा इंपॉर्टेंट रहता है, क्योंकि L V M three M two जो मैं आपको बता रहा हूँ, जो मिशन है one web India one mission, याद रखिएगा, इसको जो ISRO का कमर्शियल आर्म है जिसका नाम मैं आपको बता देता हूँ new space India limited N S I L, याद रखिए it is a commercial arm of ISRO. दो हज़ार उन्नीस में इसको स्टैब्लिश किया गया था एन एस I L को। याद रखिएगा कमर्शियल मतलब प्राइवेट सैटेलाइट्स को ये launch कर सकता है, इससे इनकम भी अर्न होगी, ठीक है। तो ये जो कमर्शियल आर्म है ISRO का, ठीक है, ये आपको याद रखना है, ये pub central public sector enterprise के अंदर आता है। It is an central public enterprises जो कि डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस के अंदर आता है। Remember what is what N S I L, जो कि एक ISRO का कमर्शियल आर्म है। कमर्शियल आर्म मतलब ऐसे प्राइवेट किसी कंपनी को अपने सैटेलाइट्स भेजने हो तो आप इसके थ्रू भेज सकते हैं, ठीक है, तो इससे इनकम मिलेगी हमको, तो बहुत बड़ी अच्छी बात है। अभी जो मिशन था एल वी एम थ्री जो मैंने भी आपको बता रहा हूँ, जिसमें थर्टी सिक्स सैटेलाइट्स छोड़े गए हैं, रिमेंबर, तो ये आपको याद रखना है कि ये मिशन किसका था, एन एस I L का, और ये कमर्शियल आर्म है किसका, ISRO का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आते हैं P S L V C fifty three, ये क्या है, जिसका दूसरा नाम है D S E O mission, ठीक है। अब देखिए ये जो पहला मिशन था जो मैंने अभी आपको कुछ देर पहले डिस्कस किया एल वी एम थ्री वाला, ठीक है, याद रखिएगा ये एन एस I L का ऑफकोर्स मिशन था, ठीक है, और एन एस I L का डेडिकेटेड फर्स्ट डेडिकेटेड मिशन था जो एन एस I L ने launch किया और उससे ऑफकोर्स इनकम भी अर्न की। एन एस I L का सेकंड डेडिकेटेड अगर मैं बात करूं कमर्शियल मिशन जो एन एस I L का है, उसका नाम है P S L V C fifty three. Remember इसको ऑफकोर्स launch ISRO के थ्रू ही किया गया है और यहाँ पे तीन सिंगापुर के सैटेलाइट्स को launch किया है। और आप देख रहे हैं इसमें एन एस I L बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, इनकम अर्न करा रहा है, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को लिए। और ये launch किया गया सतीश धवन स्पेस सेंटर जो कि sriharikota आंध्र प्रदेश में है। तो देख रहे हैं पहला डेडिकेटेड मिशन मैंने अभी आपको बताया, उसका सेकंड डेडिकेटेड मिशन है। ऐसे करके आप देख रहे हैं प्राइवेटाइजेशन ऑफ स्पेस आपने सुना होगा, उसमें एन एस I L का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, ठीक है। और फिर देखिए एरोस्पेस का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, एक स्टार्टअप जो प्राइवेट, मैंने कुछ देर पहले डिस्कस किया, रॉकेट वगैरह launch कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, अब देखिए एन एस I L की फिर से बात करते हैं, इसने launch किया है जी सैट ट्वेंटी फोर, ठीक है। और जी सैट ट्वेंटी फोर क्या है, ये पहला demand driven communication satellite mission है। अब आप कहेंगे demand driven communication satellite mission का मतलब क्या होता है, तो डिमांड ड्रिवन का मतलब होता है, याद रखिएगा, देखिए एक होता है सप्लाई ड्रिवन, एक होता है डिमांड ड्रिवन। डिमांड ड्रिवन पहला डिमांड ड्रिवन मिशन है, याद रखिएगा। इसका मतलब ये होता है सैटेलाइट launch करने से पहले ही आपको ये पता होता है कि आपके एंड कस्टमर्स कौन है, मतलब सैटेलाइट से जो सैटेलाइट भेज रहे हो उससे क्या क्या यूज होने वाला है, उसमें कौन से कस्टमर्स होने वाले हैं, ठीक है, और कौन से टाइप ऑफ यूटिलाइजेशन और कमिटमेंट या what kind of utilization commitment आपको उस सैटेलाइट का आपको यूज करना है। कहने का मतलब क्या हुआ कि आपको ये पता होगा, one will know who the end customer are going to be, कौन होंगे आपके customer, and what the kind of utilization commitment, ठीक है, क्या उनको यूटिलाइजेशन, क्या वो यूज करेंगे, क्या उनका कमिटमेंट होगा, ये आपको पहले से ही पता होगा। इससे कि क्या होगा, आप पहले से ही सैटेलाइट की कैपेसिटी वगैरह सब प्रॉपर डेवलप कर लेंगे, ओके।
ऐसा नहीं कि भाई ऑर्बिट में पता चल गया उसके बाद पता चला इसमें इतनी डिमांड है वगैरह वगैरह, पहले से ही आपको डिमांड पता होगी, ठीक है। तो ये डिमांड ड्रिवन, पहला डिमांड ड्रिवन कम्युनिकेशन सैटेलाइट है, that is G sat twenty four, और इसको एन एस I L ने launch किया, बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो जी सैट ट्वेंटी फोर एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट है और ये किसके लिए है? ये टाटा टाटा प्ले आपने सुना होगा, ठीक है, आप आपने लगवा भी रखा होगा, तो टाटा प्ले के लिए ये कम्युनिकेशन सैटेलाइट launch किया गया है। इसमें आपको कुछ पॉइंट याद रखना है। इसको बिल्ड किया है ISRO ने, है ना, फंडेड किया है एन एस I L ने, ठीक है, एन एस I L ने इसको फंड किया है और बिल्ड किया है ISRO ने। launch इसको कौन कर रहा है, ठीक है, launch इसको कर रहा है एरेना स्पेस, ठीक है। ये एरेना स्पेस क्या है वो भी आपको बता देता हूँ, ठीक है। लॉन्चिंग व्हीकल है एरेना फाइव और ये एरेना स्पेस को launch कर रहा है। ये है कहाँ पर? अगर आप साउथ अमेरिका का कॉन्टिनेंट देखेंगे वहां पर आपको कंट्री दिखाई देगी फ्रेंच ग्विनिया, रिमेंबर, तो वहीं के ग्विनिया के स्पेस सेंटर से ही इसको launch किया गया है, ठीक है। तो इंडिया के स्पेस सेंटर से, से सतीश धवन स्पेस सेंटर से launch नहीं किया गया है, ओके, बट एन एस I L का रोल है, उसे फंड किया है, इसलिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखने हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, इंडियन रेलवे ने इंस्टॉल किया है R T S R T I S system with the help of ISRO. ये क्या है? R T I S, real time train information system. इसको डेवलप किसने किया? ISRO ने, ठीक है, जिसमें ट्रेन की टाइमिंग वगैरह जो भी रहेगी, मूवमेंट टाइमिंग, वो सब पता चलेगा। तो सीधा पूछा जाएगा इंडियन रेलवे ने आर टी I S install किया, उसको डेवलप किसने किया? उसको डेवलप किया आपके ISRO ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आते हैं, this also very important, that is I A D, I A D technology. क्या है ये? इन इनफ्लेटेबल एरोडायनेमिक डिसेलरेटर, ठीक है। अब ये आई ए डी टेक्नोलॉजी है क्या? डिसेलरेटर से ये तो समझ में आ रहा है कि मैं यहाँ पर स्पीड वेलोसिटी को कम करने की बात कर रहा हूँ, डिसेलरेट करने की बात कर रहा हूँ, बट ये है क्या? देखिए अभी तक आपने देखा होगा इंडिया के कोई भी स्पेस मिशन की आप बात सुनते हो, जैसे कि मैं आपको बात करूं मार्स ऑर्बिटर मिशन की, तो उसमें देखिए हमने लैंड नहीं कराया, ठीक है, हम ऑर्बिट में रोटेट कर रहे थे, ठीक है। आप पिछले चंद्रयान मिशन को भी देख लो, चंद्रयान वन की बात करता हूं मैं, वो भी ऑर्बिटर था, ठीक है, हम लैंड नहीं करा रहे थे। चंद्रयान टू में ऑफकोर्स हमने लैंड कराने की कोशिश की, बट आपको पता है वो मिशन फेल हो गया, ठीक है। तो ये आई ए डी टेक्नोलॉजी क्या है? ये नई टेक्नोलॉजी है, ये आपको हेल्प करेगी कभी भी आप कोई चीज़ को लैंड कराना चाहते हैं तो, ठीक है। तो याद रखिए टेक्नोलॉजी ऐसी है जो of course successfully tested by ISRO है, और अगले मार्स और जो वीनस मिशन होने वाले हैं उसमें हम इस टेक्नोलॉजी को यूज करेंगे। इससे होगा क्या? इससे याद रखिएगा आपको जब लैंडिंग करानी होगी, ठीक है, चाहे आप मार्स और वीनस में जब भी लैंड कराएंगे तो इजीली लैंड कर सकता है, ठीक है। तो I A D technology will help in landing process, okay. जैसे अभी हमारा मिशन फेल हो गया चंद्रयान टू में, अभी आपने देखा लैंड हम प्रॉपर नहीं करा पाए, ओके, लेकिन ये टेक्नोलॉजी हमको हेल्प करेगी। ऑफकोर्स इससे ये टेक्नोलॉजी मैं डिसेलेटर इसलिए नाम रखा गया है कि जब ये to reduce the velocity of the payload, जब पेलोड जाता है उसकी वेलोसिटी रिड्यूस करता है। देखिए साइंटिफिक तो बहुत कुछ चीज़ें इसमें, एरोडायनेमिक, इन्फ्लेटेबल, सबका मतलब है, बट बेसिक आपको याद रखना है टेक्नोलॉजी कर क्या रही है, एक बहुत ही लाइट सेंस में आपको समझा दिया है मैंने, ठीक है। तो याद रखिएगा अब हम कोई भी चीज़ को लैंड करा सकते हैं इस टेक्नोलॉजी का यूज करके, और मार्स और वीनस के मिशन में हम इसका यूज करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट सीधे पूछा जाएगा जी ओ ई एस टी क्या है ये? Geo stationary operational environmental satellite T, ठीक है।
पूछा गया क्या है ये? एक वेदर सैटेलाइट है, वेदर की इंफॉर्मेशन देगा। डेवलप किसने किया है? सीधी सी बात है नासा ने, ISRO नहीं किया है, सिर्फ नासा ने किया है, तो ऑप्शन हो सकता है it is developed by ISRO, जो कि रॉन्ग स्टेटमेंट होगा। नासा आपको भी पता है, फुल फॉर्म सबको पता होगा, National Aeronautics and Space Administration. Full form बहुत लोग को नहीं पता होता, इसलिए मैंने लिख दिया है। और नासा का हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डी सी में है, तो ये भी पॉइंट आपको याद रखना है। ISRO की बात करो तो नासा की भी जरूर बात करो, ठीक है। नेक्स्ट है शुक्रयान। शुक्रयान वन, ये पूछा सकता है कि इंडिया का पहला वीनस मिशन का नाम क्या है, उसका नाम है शुक्रयान वन। ओके, ये स्टडी करेगा सरफेस और एटमॉस्फेयर किसका, वीनस का। इसको launch करेगा ISRO. कब तक launch करेगा वो भी मैं आपको बता दूं, ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में प्लान किया गया है इसको launch करने का। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आते हैं कलाम हंड्रेड। ये क्या है? देखिए स्काई रूट एरोस्पेस के मैंने बात की आपसे, जो कि एक बड़ा इंपॉर्टेंट स्टार्टअप है स्पेस में, ठीक है। तो ये जो कलाम हंड्रेड है, स्काई रूट एरोस्पेस ने सक्सेसफुली टेस्ट किया है इंडिया का फर्स्ट प्राइवेट रॉकेट इंजन, ठीक है। तो कलाम हंड्रेड क्या है? इंडिया का पहला प्राइवेट रॉकेट इंजन, जिसको यूज किसमें किया गया है? विक्रम वन में, विक्रम वन लॉन्चिंग व्हीकल में यूज किया गया है, रिमेंबर। तो वही लिखा हुआ, इंडिया का startup Skyroot successfully test Kalam hundred engine on Vikram one launch vehicle, remember. So Kalam hundred क्या है, याद रखिएगा, एक क्या है याद रखना है, इंडिया का पहला रॉकेट इंजन है, ठीक है, जिसको बनाया किसने? एरोस्पेस है, मैंने अभी आपके सामने डिस्कस किया, स्काई रूट एरोस्पेस की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। नेक्स्ट, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, आपने गगन सुना होगा, गगन का फुल फॉर्म नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूं, G P S aided geo augmented navigation, ये एक नेविगेशन सिस्टम है, ठीक है। अब ये गगन है क्या और क्वेश्चन क्या आएगा? इंडिगो पहली एयरलाइन बन गई है जिसने जो लैंड एयरक्राफ्ट एयरक्राफ्ट को लैंड कराने के लिए उसने गगन टेक्नोलॉजी का, जो इंडिजीनियस बिल्ड टेक्नोलॉजी है, इंडिया की टेक्नोलॉजी है, उसका यूज किया है। तो कौन सी पहली एयरलाइन बनी? तो आंसर वुड बी इंडिगो, ठीक है। गगन के बारे में जिसको नहीं पता, एक नेविगेशन सिस्टम है, इंडिजीनियसली बिल्ड है, जो हमको एक्यूरेसी प्रोवाइड करता है, रिमेंबर, है ना। With the help of satellite आपको ग्राउंड स्टेशन आपकी एक्यूरेसी कहाँ यूज कर सकते हो, एक्यूरेसी आपको बताता है एक तरीके से। और उसको डेवलप किया ISRO ने और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने, रिमेंबर। सो गगन को किसने बनाया है? एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने और ISRO ने, ओके। और गगन की अगर मैं बात करूँ तो वो एविएशन सेक्टर में, जैसे मैंने अभी आपको बताया, एविएशन में, रेलवे में, फॉरेस्ट मैनेजमेंट में बहुत जगह इसका इस्तेमाल होता है एक्यूरेसी के लिए, ठीक है। तो ये भी याद रखना है, अभी रिसेंटली इंडिगो ने यूज किया है। नेक्स्ट, ये देखिए मैंने आ, सीधे हिंदू का आर्टिकल उठा लिया है, ये बहुत news में था कि ISRO ने launch किया है स्मॉल रॉकेट, कहां से? sriharikota से, जिसमें हम अर्थ का एक ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट launch किया गया है और आज़ादी सैट सैटेलाइट launch किया है। ये बड़ा news में आ गया, what is this Azadi sat satellite, ठीक है। और ये launch किया गया सेवन्थ अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी टू में। ये है क्या वो मैं आपको बताता हूं। देखिए यहां पर जो रॉकेट यूज किया गया है वो है S S L V D one rocket, ठीक है। इससे क्या launch किया मैंने अभी ये बताया आपको, एक अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट जिसका नाम है E O S zero two और दूसरा जो है वो है स्मॉल सैटेलाइट, इसका नाम है आज़ादी सैट, ठीक है। और ये जो आज़ादी सैट है, याद रखिए इसको डेवलप किया है स्टूडेंट्स ने, जो कि स्पेस किड्स इंडिया, याद रखिए develop by student team of Space Kidz India की जो टीम है उन्होंने डेवलप किया है। अब इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये जो आज़ादी सैटेलाइट है ना, इसके बारे में डिस्कस करूं, इसमें पचहत्तर पेलोड्स हैं, ठीक है, जिसको बिल्ड किया है सात सौ पचास यंग गर्ल्स ने, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, और जो कि आती है पचहत्तर रूरल गवर्नमेंट स्कूल से, ठीक है। तो याद रखना सेवन सेवेंटी फाइव पेलोड्स है, सेवन फिफ्टी गर्ल्स हैं जिन्होंने सेवेंटी फाइव रूरल स्कूल से वो आती है, उन्होंने बिल्डअप किया है, ठीक है, अक्रॉस इंडिया, ठीक है। और जिसमें ट्राई कलर, इंडिया का आपको पता होगा सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस डे था, तो ट्राई कलर स्पेस पे लहराने के लिए ये सैटेलाइट launch किया गया था, इसलिए ये बड़ा news में था, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। फिफ्टीन अगस्त में इसको बहुत सारे news में भी कवर किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं चंद्रयान टू की बात करते हैं। चंद्रयान टू आपको पता फेल हो गया था हमारा, बट हिंदू का आर्टिकल ये आया है कि चंद्रयान टू में evidence of sodium on moon for the first time. तो पूछा जाएगा कौन चंद्रयान टू ने अभी कौन सा एलिमेंट वहां पर फाइंड आउट किया, तो आंसर है सोडियम। ओके, चंद्रयान टू आपको पता है दो हज़ार उन्नीस में launch किया था, of course it was a failure, but remember इसको launch किस लॉन्चिंग व्हीकल से किया गया था, G S L V mark three से। ओके, और यहाँ पर आपको पता होगा एक लैंडर था, एक रोवर था, लैंडर का नाम था विक्रम, देखिए यहाँ पर बना हुआ है that is Vikram. Okay, और रोवर का नाम था that is Pragyan, और देखिए यहाँ पर प्रज्ञान भी बना हुआ है, बट आपको पता है ये सक्सेसफुल नहीं हो पाया था अपना चंद्रयान टू। तो क्या चंद्रयान थ्री launch करेंगे? बिल्कुल launch करेंगे। चंद्रयान थ्री का टारगेट ISRO ने बनाया ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में हम चंद्रयान मून में वापस अपना मिशन launch करेंगे। ओके, मंगलयान की बात करें तो मंगलयान वन तो हो चुका है, मंगलयान टू launch करने वाले हैं, that is Mars mission, और उसकी लॉन्चिंग डेट भी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर है। तो याद रखना कब होने वाले हैं वो भी डेट इंपॉर्टेंट है, है ना। ये this is very important. Gaganyaan mission, ये एग्जाम में आपसे पूछा सकता है। गगनयान मिशन है क्या? देखिए इसको launch तो ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में करेंगे, अभी रिसेंटली इसकी डेट ट्वेंटी ट्वेंटी फोर कर दी गई है। ओके, इंडिया का पहला ह्यूमन स्पेस मिशन है, हम ह्यूमन बींग्स को स्पेस में भेज रहे हैं, जिसमें मैं आपको बता दूं तीन मेल एस्ट्रोनॉट्स जाएंगे, है ना, एक फीमेल एस्ट्रोनॉट जाएगी, ठीक है, एक फीमेल रोबोट जाएगी जिसका नाम है व्योम मित्रा, याद रखिएगा। So three male astronaut and one female robot जिसका नाम है व्योम मित्रा, ठीक है, इनको हम स्पेस में भेज रहे हैं, ठीक है, याद रखना आपको। तो ये पूछा सकता है इंडिया का पहला ह्यूमन स्पेस मिशन का नाम क्या है? गगनयान मिशन, ठीक है। और ट्वेंटी ट्वेंटी टू में क्या news में था? ये विकास, ये जो क्रायोजेनिक इंजन है विकास, ठीक है, इसको टेस्ट किया है ISRO ने, किसके लिए? गगनयान मिशन के लिए। तो विकास क्रायोजेनिक इंजन भी यूज किया जाएगा इसमें। प्लस इसमें एक और बात थी, याद रखिएगा, H S two hundred solid rocket booster, ये गगनयान की मिशन में ये भी यूज किया जा रहा है, H S two hundred, remember, ठीक है। ये एक बूस्टर इंजन है जो कि G S L V mark three rocket में यूज किया जाएगा, जो इंडियन एस्ट्रोनॉट्स को स्पेस पे पहुंचाने का काम करेंगे। और पहली बार ऐसा हो रहा है कि इंडियन मेंबर्स को हम एस्ट्रोनॉट्स को स्पेस में पहुंचा रहे हैं, उसका नाम है गगनयान मिशन, याद रखिए ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में इसकी डेट डिसाइड की गई है।
नेक्स्ट आते हैं Aditya L one mission. India का पहला मिशन है जो कि सन की एटमॉस्फेयर को स्टडी करेगा। इंडिया का पहला तो ऑफकोर्स को ISRO ने डेवलप किया था और उसको launch करेंगे हम ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में। ओके, सो इस साल ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में इसको हम launch करने वाले हैं, तो news में आएगा। नेक्स्ट है polar satellite launch vehicle C fifty four mission. What is this polar satellite launch vehicle C fifty four mission, जिसमें नाइन सैटेलाइट्स launch करने की बात की गई है। वो नाइन सैटेलाइट्स मैं आपको बता देता हूँ। एट जो है वो है नैनो सैटेलाइट्स, ठीक है, एट नैनो सैटेलाइट्स हैं। launch इसको हम sriharikota सतीश धवन स्पेस सेंटर आंध्र प्रदेश से ही कर रहे हैं। ओके, इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, जो एट नैनो सैटेलाइट्स है उसमें से एक जो सैटेलाइट है I N S two B, full form बताता हूँ। आई से है ISRO, एन से है नैनो सैटेलाइट, है ना, एन से नैनो सैटेलाइट, एन एस से टू टू है फॉर भूटान, बी से क्या है भूटान, मतलब ISRO भूटान ने मिलकर इसको डेवलप किया है, तो उसको launch कर रहे हैं। और अदर अगर नैनो सैटेलाइट एक तो ये हो गया, और सेवन अदर हैं जैसे कि आनंद है, एस्ट्रोकास्ट के चार हैं और ट्राईबोल्ट के दो हैं, तो सात ही हो गए और एक ही हो गया, तो आठ नैनो सैटेलाइट हम P S L V C fifty four से launch कर रहे हैं, ठीक है। तो आप कहेंगे इसमें तो नौ थे, आठ तो नैनो सैटेलाइट हो गए, और जो नाइन्थ मिशन नाइन्थ सैटेलाइट है उसे E O S six, full form बता देता हूँ, earth observation satellite six, okay, जो कि याद रखिएगा ओशन सैट सीरीज का थर्ड जनरेशन का सैटेलाइट है, जिसका काम है ओशन का कलर वगैरह, sea surface temperature, wind factor vector, oceanography, मतलब ये सब चीजों को ये स्टडी करेगा, एक तरीके से ओशन की स्टडी ये करेगा। ओके, सो यू एस, तो ये थे नौ सैटेलाइट जो कि launch किए जा रहे हैं P S L V C fifty four से। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है inspire satellite one. What is this? ये इस ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि हिंदू में जो आर्टिकल आया उसमें यह आया है कि पहली बार ताइवान की प्रेजेंस आ रही है ISRO में। कैसे? ये जो मिशन है इंस्पायर सैटेलाइट वन, इसको डेवलप launch तो ISRO कर रहा है, बट इसको डेवलप करने में चार कंट्रीज का रोल है। एक तो इंडिया, एक यू एस, एक ताइवान और एक सिंगापुर। तो देखिए ताइवान रोल प्ले कर रहा है तो चाइना बड़ा नाराज हो जाएगा, बट रोल प्ले कर रहा है, ठीक है। और जो लॉन्चिंग व्हीकल होने वाला है वो P S L V C fifty two होने वाला है इंस्पायर सैटेलाइट वन के लिए, ठीक है, जो launch हुआ है, ठीक है। और उसमें कौन सा launch सैटेलाइट यूज किया वही मैंने आपको बता दिया, C fifty two. Okay, next है निसार मिशन। निसार से एन से है नासा, आई से है ISRO, एस ए आर से है सिंथेटिक एपर्चर रेडार। रिमेंबर, सीधा पूछा कि निसार मिशन में कौन दो लोग हैं, तो नासा और ISRO है, रिमेंबर, ठीक है। ये अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है, ठीक है, अर्थ ऑब्जर्वेशन मिशन है ISRO और नासा नासा का, ठीक है, जो कि ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में launch होगा, याद रखना आपको। और कहां से? आंध्र प्रदेश से सतीश धवन स्पेस सेंटर से launch किया जाएगा। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं, निसार क्या है। ओके, नेक्स्ट है लुपेक्स, फुल फॉर्म है लूनर पोलर एक्सप्लोरेशन मिशन। इसमें दो कौन सी कंट्रीज हैं वो याद रखना है, ISRO है, इंडिया है, और दूसरी जापान की space agency that is J A X A, Japan aerospace exploration agency, जिसको हम launch करने वाले हैं ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव में। ओके, नेक्स्ट है W A S P hundred three B सीधा पूछा गया, ये अभी news में था, ये है क्या? देखिए ये एक पोटैटो शेप्ड प्लैनेट है जो अभी डिस्कवर किया है और उसको डिस्कवर किया है याद रखिए यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने। तो सीधा पूछा है W A S P hundred three B news में है, ये है क्या? तो याद रखना एक एक प्लैनेट है। Okay, next SPARC, what is this SPARC? Virtual space museum, ठीक है, जिसको launch किया है ISRO ने वर्चुअल स्पेस म्यूजियम को। ये म्यूजियम शोकेस करेगा digital concentrated to various ISRO के जो मिशन है उसको इंटरेक्टिव मैनर में, जितने भी ISRO के मिशन है उसको इंटरेक्टिव मैनर में ये स्पार्क वर्चुअल स्पेस म्यूजियम जो है वो है, ठीक है। उसको launch किसने किया है? याद रखिए ISRO ने। तो पूछा जाता है आपसे ISRO ने अभी रिसेंटली वर्चुअल स्पेस म्यूजियम रखा है, उसका नाम क्या है? तो आंसर क्या है? स्पार्क, ठीक है। ये भी ये पूछ सकते हैं स्पार्क क्या है, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है। नेक्स्ट है गफन थ्री सैटेलाइट, पूछा जाएगा ये सैटेलाइट किसका है? आंसर है चाइना का। और अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट, जैसे इतना याद रखना ये चाइना का है। इंडिया और नासा का ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, चाइना सिर्फ ऐसे लाइट नोट पे आप गो थ्रू कर सकते हो। राजनाथ सिंह सीधा पूछा जाएगा इनॉग्रेट किया Kalpana Chawla centre for research, पूछा जाएगा कहां पर इनॉग्रेट किया? आंसर है चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी, चंडीगढ़ में इनॉग्रेट किया है, ठीक है। तो पूछा जाएगा इसकी लोकेशन क्या है? आंसर होगा चंडीगढ़, ठीक है। एस्ट्रोसैट, ठीक है, आपसे पूछा जाएगा एस्ट्रोसैट क्या है? इंडिया का first multi wavelength space telescope है, ठीक है। पूछा जाता है multi wavelength space telescope India का फर्स्ट, उसका नाम क्या है? तो आंसर है एस्ट्रोसैट, रिमेंबर, ठीक है। नेक्स्ट है India's national centre for space promotion and authorisation in space, याद रखिएगा ये पूछा जा सकता है आपसे, ये कहाँ स्टैब्लिश किया गया है? अभी देखिए प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने भी यहाँ पर देख रहे हो आप, उनकी इमेज दिखी होगी, इसको स्टैब्लिश किया गया अहमदाबाद में और उसको इनॉग्रेट किया है प्राइम मिनिस्टर मोदी ने, तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। और इसका सेंटर कहाँ पर याद रखिएगा अहमदाबाद में, that is at Gujarat, ठीक है। कैपस्टोन मिशन, सीधा पूछा जाएगा कैपस्टोन मिशन किसका है? आंसर है मून का है। और इसको launch कौन कर रहा है? नासा। मैंने बताया नासा और इंडिया के जो ISRO के मिशन होंगे वो एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। इंडिया का पहला प्राइवेट स्पेसक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी ये कहां पर बनाई जा रही है? ये बनाई जा रही है बैंगलोर पे, बेंगलुरु पे, रिमेंबर। सीधा क्वेश्चन आएगा कहां पर डेवलप की जा रही है, आंसर वुड बी बेंगलुरु, ठीक है। नेक्स्ट इन्फोसिस आपने सुना होगा और रॉयल्स रॉय का नाम आपने सुना होगा, दोनों मिलके ज्वाइंट launch कर रहे हैं एरोस्पेस इंजीनियरिंग सेंटर, और ये सेंटर कहां बनाया जा रहा है? अगेन आंसर है बेंगलुरु, ठीक है। सिलिकॉन वैली इसलिए तो कहते हैं उसको, याद रखिएगा, तो ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, इंडिया का पहला कमर्शियल सैटेलाइट ब्रॉडबैंड सर्विस, ठीक है, ये कौन बना रहा है, ये कौन डेवलप कर रहा है? इसको ISRO डेवलप कर रही है और H C I that is Hughes Communication India, ये दोनों मिलके इंडिया का पहला कमर्शियल सैटेलाइट ब्रॉडबैंड सर्विस जो है, याद रखिए ब्रॉडबैंड सर्विस वो launch कर रहे हैं। This also important, पूछा जाता है कौन मिलके launch कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट है मॉक्सी, ये क्या है? ये नासा का एक्सपेरिमेंट है जो कि सक्सेसफुली प्रोड्यूस करता है ऑक्सीजन ऑन मार्स। आप मार्स में ऑक्सीजन कैसे प्रोड्यूस कर सकते हैं, उसके लिए नासा का एक्सपेरिमेंट है, इसका नाम है मॉक्सी। तो पूछा जाता है मॉक्सी क्या है? नासा का एक्सपेरिमेंट है related to oxygen in Mars, remember. India का पहला इंटीग्रेटेड रॉकेट फैसिलिटी, ठीक है, पूछा जाएगा इंडिया का पहला इंटीग्रेटेड रॉकेट फैसिलिटी कहां पर है? तो याद रखिएगा एरोस्पेस, जो मैंने अभी बताया था स्काई रूट एरोस्पेस, जिसका हेडक्वार्टर हैदराबाद में, रिमेंबर, ठीक है, उन्होंने ही बनाया है इंडिया का पहला इंटीग्रेटेड रॉकेट फैसिलिटी, और जो कि कहां पर सेटअप किया, जहां उनका हेडक्वार्टर है, याद रखिए that is Hyderabad. ये ट्रिक हो सकती है याद करने की, ठीक है।
आई I T Madras पूछा जाएगा नासा के साथ किस आई I T ने जॉइंटली क्या बनाया है, याद रखिएगा स्टडी किया है microbes on international space station. आई मैंने इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के बारे में बात की थी आपसे, ओके। तो किसने, आई I T Madras ने और नासा ने मिलकर, याद रखिएगा रिसेंटली स्टडी किया है microbes on international space station. सीधा क्वेश्चन आएगा कौन से आई I T, तो आंसर है आई I T Madras. और last information regarding space that is Ghaem hundred. पूछा जाएगा गहिम हंड्रेड क्या है, याद रखिए ये ईरान का मिशन है। ये है क्या, ये लॉन्चिंग व्हीकल है, रिमेंबर ईरान का, तो इंडिया का नहीं है, नासा का नहीं है, याद रखिए ईरान का है। तो ये भी ट्वेंटी ट्वेंटी टू में news में था, ओके। तो यहाँ पर हमारी जितनी भी स्पेस रिलेटेड करंट अफेयर्स थी वो मैंने सारी बता दी है। आप चाह रहे हैं सर साइंस के लेक्चर, पॉलिटी, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स, सारे लेक्चर्स देखने हैं आपके, ठीक है, जिसमें आप प्रॉपर इस तरह पढ़ा रहे हो, तो उसके लिए आप मेरे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ पर आपको मेरे सारे लेक्चर्स कोर्सेज अवेलेबल हो जाएंगे, ठीक है। और अगर आप मेरे नोट्स चाहते हैं, जैसे मैंने अभी आपको सैंपल दिखाया इंडियन पॉलिटी का, ठीक है, अदर सब्जेक्ट्स के भी सैंपल आप देख सकते हैं, प्रॉपरली हैंड रिटन है, ठीक है, ये नोट्स आपके घर तक पहुंच सकते हैं, ठीक है। उसके लिए आप मेरे एक बार वीडियो डाला हुआ है, आप देख लीजिए, नोट्स पसंद आते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर मेंशन, आप नोट्स ऑर्डर कर सकते हैं, आराम से पढ़ सकते हैं, ओके। और अगर आप यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप देख सकते हैं किस तरह हम पढ़ाते हैं, इसमें आपको एग्जाम क्लियर करने में कोई दिक्कत ना हो, तो एक बार यूपीएससी का कोर्स आप मेरे एप्लीकेशन में देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां पर जाकर आप सारे कोर्सेज के बारे में जान सकते हैं। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर करें, देखिए बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जितना हो सके अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें। कोई डाउट क्वेरी है कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.